पहानी कब्रस्तान का रहस्य भाई भाई देख जल्दी यहाँ भाई जल्दी कल ही अपना अठारवा जनम दिन माना चुकी रोशनी ने आवाज देकर अपने भाई को बुलाया वो अभी अपने घर की तीसरी मंजिल पर बने केवल एक कमरे की खिड़की से बाहर की तरफ जहाक रही थी क्या हुआ दी मैं यहीं को हूँ आप इतनी जोर से चिल्ला क्यों रही थी कहता हुआ सार्थक रूम के अंदर आया उसके हाथ में एक ड्रॉइंग शीट थी जिस पर गहरी काली पैंसिल से एक हतियार नुमा कुछ बनाया हुआ था सार्थ भाई देखना वहाँ वहाँ आज फिर से आग की लप्टे उट्टी दिखाई दे रही है सार्थ जबसे हम यहाँ आए हैं तबसे मैं यह तीसरी बार देख चुकी हूँ हर महीने की आमावस्या को यहाँ आग की लप्टे दिखाई देती है अच्छा सार्थ यह बता अभी कितने बज़े हैं खड़की से बाहर जाक रही रोशनी ने सार्थक की ओड़ देखते हुए पूचा अभी दी अभी तो दस बज़ रहे हैं चलो न दी यह सब छोड़ो और नीचे जलते हैं वरना मा बहुत डाटेगी सुने का समय हो रहा है घड़ी देखते हुए सार्थक बोला और नीचे जाने लगा रुख भाई सुनना यार मेरी वहाँ जाने के इच्छा हो रही है आकिर वहाँ क्या है और ये आग क्यों जलती है और वो भी इतनी उपर तक कैसे सार्थक को रोखते हुए वहाँ जाने की इच्छा जताते हुए रोशनी बोली नहीं दी वहाँ मत जाना पता नहीं वहाँ क्या हो सुना है अमावस्या वाले दिन भूत पिच्चाश चुड़ैल सब शेतान की उपासना करते हैं और तो और वो लोग अमावस्या वाले दिन रात के बारा बजे नरबली भी देते हैं ना बाबा ना वहाँ जाना तो दूर मैं तो वहाँ जाने की सोचूंगा भी नहीं और आप भी मसोचना मुझे पता है आपको नई नई चीजें देखने और सुनने का शौक है आपका तो पता नहीं लेकिन मुझे मरने से बहुत डर लगता है अपनी आँखे बड़ी करके रोशनी को देखते हुए सार्थक ने वहाँ जाने से मना कर दिया ख्यारे सार्थक धर भूख कहीगा देख मैं तो मां से छुपकर जा रही हूँ अगर तुझे आना है तो आजा कहते हुए रोशनी ने सार्थक के सर पर एक टपली मारी और रूम से बाहर आ गई रोशनी जैसे ही बाहर की और निकली वैसे ही सार्थक के हाथ में जो ड्रॉइंग शीट थी उससे उसका हाथ छुग गया रोशनी तो निकल गई लेकिन अचानक ही उस शीट पर बनी हुई ड्रॉइंग सुनहरी रंग से चमकने लग गई जिसे सार्थक नहीं देख पाया रोशनी और सार्थक दोनों भाई बहन थे जो बच्पन में तो बहुत जगरते थे लेकिन जैसे जैसे बड़े होते गए वैसे वैसे उन दोनों के बीच सने बढ़ता गया वो दोनों भाई बहन तो थे लेकिन सौतेले उसके पिता ने दूसरी शादी कर ली सार्थक रोशनी से दो ही साल छोटा था सार्थक की मा ने कभी भी रोशनी को प्यार नहीं किया लेकिन सार्थक के कारण वो उससे कुछ कहती भी नहीं थी घर में रोशनी और सार्थक की मा दोनों अजनबियों की तरह ही रहा करते थे लेकिन रोशनी के साथ सार्थक था तो उसे किसी चीज़ की भी कोई कमी नहीं होती थी इन दोनों के पापा बाहर रहते थे अभी तीन महीनों पहले ही इन्होंने इस शहर में एक तीन मंजिला खाली बड़ा मकान खरीदा था वो भी बहुत कम कीमत पर क्योंकि इसके आसपास कब्रिस्तान बने हुए थे रोशनी रूम से बाहर निकल गई थी सार्थक भी अपनी हाथ में पड़ी शीट को वहीं कुरसी पर रख रोशनी के पीछे पीछे चला गया दी रुको ना यार चलो ठीक है मैं भी चलता हूँ आपको अकेले तो नहीं जाने दे सकता ना कहते हुए सार्थक दौरता हुआ रोशनी के पास आ गया और वो दोनों नीचे की तरफ चले गए इधर वो ड्रॉइंग शीट आचानक ही उड़कर खिड़की के पास आ गई देखते ही देखते खिड़की का काच पिखलने लगा और जमीन पर बहने लगा था रोशनी और सार्थक दौनों धीरे धीरे बिना पैरों की आवास किये जैसे ही बाहर निकलने के लिए घर के दर्वाजे की तरफ बढ़े वैसे ही रोशनी को याद आया कि वो अपना फोन वहीं उपर कमरे में भूल आई है वो सार्थक को रुकने का बोल कर वापस उपर की ओर चली गई जैसे ही वो उपर आई वैसे ही उसे एक अजीब सा एहसास हुआ ऐसा लगा जैसे उसके आसपास कुछ है तीसरी मंजिल पर बस एक कमरे के सिवा कुछ भी नहीं था उसने अपने आसपास देखने की कोशिश की लेकिन लाइट आउन नहीं होने के कारण कुछ नहीं दिखा मन का वहम समझ कर रौशनी ने लाइट आउन की लेकिन वहां की लाइट आउन होकर तेज रौशनी के साथ वापिस बंद हो गई ये सब छोड़कर वो अंदर कमरे में गई और एक दम से फिसल कर गिर गई पूरा पिगला हुआ काँच रौशनी के शरीर पर चिपक गया वो उठी और खुद को साफ किया उसे लगा कि शायद यहां पानी गिरा हो उसने अंधेरे में ही अपना मुबाइल खोजा और उठा कर जैसे ही रूम के बाहर आने लगी वैसे ही उसकी नजर उस शीट पर गई उसे ऐसे लगा जैसे वो शीट खिड़की के काँच से चिपकी हुई है ये भगवान ये सार तक पता नहीं क्या करता रहता है वो शीट टेबल पर रखी लेकिन रौशनी के वहां से निकलते ही वो शीट तेजी से उड़ते हुए खिड़की से बाहर निकल गई रौशनी और सार्थक निकल चुके थे उसे दिशा में जहां इन लोगों ने आग देखी थे दी क्या आपको भूत प्रित पर विश्वास है? हम जहां जा रहे हैं वहां अगर सच में ऐसा हुआ तो सार्थक ने अपनी बेहन रौशनी के साथ चलते हुए पूछा और उसका हाथ पकड़ लिया लेकिन रौशनी ने एक छटके से उसका हाथ छोड़ दिया और अचानक उसके सामने आ गई सार्थक मैं तुझे का जाऊंगी हा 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 एक अजीब सी आवाज में बोलते हुए रौशनी बिखरे बाल आँखों के सामने आए हुए चेहरे पर शैतानियत के सार्थ सार्थक के सामने खड़ी हो गई दि सार्थक जोड से चिलाया और भागने ही वाला था कि रौशनी ने उसका हाथ पकड़ कर हसने लगी अरे बुद्धू मैं ही हूँ बस तुझे डरा रही थी वे कहते हुए रौशनी ने अопने बाल सही किये और सार्थक को शांत किया क्या दि डरा दिया कहते हुए सार्थक ने फिर से रौशनी का हाथ थाम लिया और दोनों उस और परते गए आग की लप्टें अब उन्हें बहुत करीब से दिखाई दे रही थी देखते ही देखते वो बहुत पास पहुँच गए थे उन्हें ये देखकर हैरानी हुई कि वो लप्टें एक कब्रिस्तान से आ रही थी वो दोनों मजबूती से एक दूसरे का हाथ था में कबरिस्तान की सीमा पर पहुँच चुके थे जैसे ही वो सीमा तक पहुँचे वैसे ही एक चमगादड़ों का जुंड बहुत तेज चितकारते हुए वहां से उड़ गया अचानक से वो तेज आग की लप्टें तीरे होने लगी जैसे जैसे वो कम हुई वैसे वैसे उन्हें वहां एक आकरती दिखाये दी वो शायद कुछ पूजा पाट कर रही थी उसे देखकर रोशनी को याद आया कि सार्थक ने उसे कहा था कि कब्रिस्तान में शैतान की पूजा की जाती है कुछ सोच कर रोशनी आगे बढ़ी लेकिन उसके आगे बढ़ते ही कब्रिस्तान पूरा का पूरा हिल उठा पेड़ पर पैठे उल्लू चमगादर के जुंड चिलाने लगे और उड़ते हुए उन दोनों के आसपास मंडराने लगे कोई-कोई उन्हें घायल करने की कोशिश करने लगा लेकिन ये क्या जैसे ही रोशनी का हाथ किसी उल्लू या चमगादर को छूरता वो वहीं गिर जाते और मर जाते लेकिन इस बात का ध्यान ना तो रोशनी ने दिया ना ही सार्थक ने जैसे तैसे वो आगे बढ़े वो दोनों डरते डरते एक एक पग सावधानी से बढ़ा रहे थे कि अचानक एक पेर से उन दोनों के सामने एक चुड़े लटक गई दोनों ही चिलाते हुए पीछे हो गए वो चुड़े बहुत ही खतरनाक चीतकार के साथ उन दोनों के सामने आ गई दिखने में वो एकदम बड़ी चमगादर जैसी लग रही थी और चेहरा एकदम काला सडा हुआ और अपनी लाल आँखों को से देखते हुए आगे बढ़े जा रही थी वो दोनों धीरे धीरे पीछे हुए जा रहे थे अचानक वो चुड़ेल रोशनी पर चपती लेकिन खुद ही एक चीतकार भड़ते हुए उन दोनों से बहुत दूर जा गिरी दोनों हैरानी से एक दूसरे को देखने लगे उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था अचानक उन्हों ने देखा कि बहुत से पिचाशों और चुड़ेलों ने उन्हें घेर रखा है और अजीब अजीब सी आवाजें निकालते हुए उनकी ओर बढ़ रहे थे ड़के मारे दोनों के हलक सुख चुके थे दी दी मुझे बहुत डल लग रहा है हम क्यों आए यहां पर यदि मम्मी को पता चल गया तो क्या होगा सार्थक डरते हुए बोला सार्थ जिन्दा रहेंगे तुम आपको पता चलेगा न अभी तो यहां से बचने के बारे में सोचो रोशनी उन सब चुड़ैलों को देखती हुई बोली तब ही रोशनी को उन चुड़ैलों के बीच से ही निकलने के लिए जगा दिखाई दी सार्थ भागो यहां से जल्दी निकलो कहते हुए रोशनी ने सार्थक का हाथ पकड़ा और भागते हुए पिचाशों और चुड़ैलों के बीच से निकल गई वो भागने लगे लेकिन अचानक ही भागते भागते एक कबर से टकरा कर दोनों नीचे गिर गए सार्थक छट से वापस खड़ा हो गया और रोशनी को हाथ देकर खड़ा गया जैसे ही रोशनी खड़ी होकर आगे बढ़ी वैसे ही कबर से एक काला सा कुछ बड़ा सा हाथ निकला और रोशनी के उस हाथ ने पैर पकड़ लिये रोशनी और सार्थक की चीख निकल गई रोशनी खुद को छुड़ाने के लिए प्रयास करने लगी लेकिन कुछ नहीं हुआ जैसे ही रोशनी ने अपने हाथ से उस हाथ को छुआ वैसे ही वहाँ एक भैंकर चीख निकली और वो हाथ जल गया ये देख रोशनी और सार्थक दोनों हैरान रह गए दी ये क्या हुआ था आपने जैसे हाथ लगाया वो हाथ कैसे जल गया क्या आपने कुछ शक्तियां हैं या ये सिर्फ इत्तफाक था सार्थक ने हैरानी से पूछा तभी आचानक हवाई चलने लगी बहुत तेज और अजीब अजीब सी आवाजे भी आने रगी थी बहुत दूर से एक उर्टी हुई चीज आते हुई दिखाई दी जिससे बहुत तेज रोशनी निकल रही थी वो आग की लपटे फिर से तेज हो गई और चारो तरफ भायानक महौल हो गया तभी एक बहुत खतरनाक आवाज पूरे कब्रस्तान में गूज उठी हाँ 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 आज मेरा सौ साल पुराना सपना पूरा होने वाला है इस पूरी दुनिया पर मेरा राज होगा आज शैतान को प्रसंद कर मैं बहुत सी शक्तियां अरजित करने वाली हूँ कहता हुआ एक काला साया उन्हें उस आग की लपटों के बीच में दिखाई दे रहा था देखते ही देखते वो आग की लपटे और वो काला साया उन दोनों के काफी करीब आ गया था वो दोनों बुद्बने ऐसे ही खड़े ये सब देख रहे थे जरूरत थी मुझे तुम दोनों इनसानों की ये काइनात भी यही चाहती है कि मैं अपनी शैतानियत के बल पर इस पूरी दुनिया पर रास करूँ उस साय की हासी पूरे कब्रस्तान में गूज उठी अचानक वो साया उरती हुई चमकती हुई चीज को देख कर उसे अपने पास बुलाने के लिए कुछ मंतर पढ़ने लगा जैसे ही उसने कुछ मंतर पढ़ा वैसे ही वो उरती हुई चीज उसके हाथों में आ गई ये वही शीट थी जो सार्थक के हाथ में थी सार्थक ने इसे देखते ही पैचान लिया अरे अरे ये तो वही ड्रॉइंग शीट है जो मुझे उस स्टोर पर मिली थी और मैं आपको दिखाने के लिए लाया था दी हड़ बढ़ाते हुए सार्थक बोला अचानक पूरा कबरस्तान कापने लगा और जहां रोशनी और सार्थक खड़े थे वहां से कुछ ही दूरी पर धर्थी भट गई और एक कबर उससे बाहर आ गई जैसे ही कबर बहार आई उस काले साई के चेहरे पर से नकाब हट गया मा मा आप सार्थक और रोशनी दुनों एक साथ चिल लाए हाँ मैं और मैं तुम लोगों की मा नहीं हूँ सौ साल पुराने पिचाशनी हूँ जो ना अपने परिवार की होती है और ना ही अपने बच्चों की मुझे शैतानियत ताकतों के लिए अपने ही खून की बली देनी थी लेकिन ये लड़की ये लड़की मेरी दुश्मन है इसकी अच्छाई की ताकतों के आगे मेरी शक्तिया कमजोर पढ़ गई बहुत बहुत इसने तुझे जाने अंजाने बचा लिया लेकिन आज नहीं, आज कोई नहीं बचेगा ये देख रहे हो उसने उस ड्रॉइंग शीट की तरफ इशारा करते हुए कहा जब मेरे आगा को इस कबर में डाल दिया गया था उससे पहले इन्होंने ये कागस दिया था और बताया था कि जो कोई अच्छी शक्ती इसे चुएगी तो ये कागस से निकल कर बाहर आ जाएगा बच्पन में एक बार इस लड़की ने इसे चुआ तो ये एकदम से जगमगाया लेकिन उस वक्त ये अठारा की नहीं थी इतने सालों में मैं इसके अठारा होने का इंतजार कर रही हूँ इसलिए आज से तीन महीने पहले से यहां बली देकर अनुष्ठान कर रही थी ताकि ये लड़की अठारा की होते ही इसे चुए और बाहर आ जाए आज आगरी बली है और वो बली है मेरे अपने खून की केते हुए एक भयानक हजी के साथ अपना हाथ लंबा करके सार्थक को उसकी गर्दन पकड़कर उठा लिया सार्थक दर्द के मारे तड़पने लगा दीप बचाओ माँ छोड़ो छोड़ो मुझे सार्थक खुद को छोड़ाने का प्रयास करने लगा लेकिन नहीं छोड़ा पाया रोशनी समझ नहीं पा रही थी कि वो क्या करे अचानक उसे वो शीट दिखी जिस पर अभी भी रोशनी चमक रही थी सार्थक को उठाने के चक्कर में उसकी माने उस शीट को छोड़ दिया था वो शीट वहां से उड़ती आग की लप्टों के पास ही गिरी पड़ी थी रोशनी आग की तरफ भागी और उस शीट को उठा लिया आग के पास पहुंसते ही रोशनी के शरीर पर लगा काँच का पदार्थ फिर से पेगलने लगा था और जमीन पर गिरते हुए एक गुला सा बन गया देखते ही देखते रोशनी के हाथ में पकड़ी गई शीट अचानक से परवर्तित होकर एक हतियार का रूप ले चुकी थी जैसे ही वो शीट हतियार में बदली वैसे ही आस्मान से एक रोशनी उस हतियार पर गिरी पूरे कब्रस्तान में रोशनी फैल गई वो सौ साल पुरानी पिचाशन दर्थ से चिला पड़ी और उसने सार्थक को छोड़ दिया सार्थक दोड़कर रोशनी के पास आ गया आसमान से निकली तेज रोशनी रोशनी के शरीर पर लगे काँच के तरल पदार से टक्रा कर पूरे कबरस्तान पर फैल गई और इसी रोशनी से पूरे कबरस्तान के पिचाश और चुड़ैल जल कर खाक हो गए लेकिन वो सौ साल पुरानी पिचाशनी नश्ट नहीं हुई क्योंकि वो इनसानी रूप में थी इसी रोशनी से जमीन से निकलने वाली कबर वापस जमीन में चली गई अचानक रोशनी को एक आवास सुनाई दी जो वहाँ बनी एक पवित्र कबर से आ रही थी उससे भी एक अलग ही तदह की रोशनी निकल रही थी रोशनी? इस हतियार से तुम इस पिचाशनी के इनसानी शरीर को खत्म कर दो ताकि आसमानी रोशनी से भी ये जल कर खाक हो जाए मैं जानती हूँ कि तुमने इसे अपनी मा का स्थान दिया लेकिन इसके शरीर में पिचाशनी निवास करती है तो तुम्हें इसे मारना ही होगा कहते हुए उस कब्र की रोशनी गायब हो गई मार डालो मुझे लेकिन मैं फिर आउंगी अपना बदला और अपना सपना पूरा करने और मुझे मार भी दिया तो क्या? इस कब्रिस्तान का रहसे तुम्हें कभी पता नहीं चलेगा कभी नहीं कहते हुए वह पिचाशनी भायानक रूप से हसने लगी तभी रोशनी उस काच के घेरे सहित आगे वड़ी और उस हतियार को पिचाशनी के शरीर में घूप दिया एक भयंकर चितकारे से पूरा कब्रिस्तान काप उठा और इसी के साथ वो पिचाशनी जलकर खाख हो गई पिचाशनी के राख हो जाने के बाद वहां सब कुछ समाने सा हो गया आग की लप्टे भी बंद हो चुकी थी और रोशनी के चारों और बना काच का घेरा भी कायब हो गया था रोशनी और सार्थक भागते हुए उस कब्रिस्तान से बाहर आ गए थे और अपने घर वापस पहुँच चुके थे उसी समय कब्रिस्तान में एक बार फिर भयानक आवास गुजी मैं वापस आउंगी आउंगी जरूर और इसी के साथ जो कब्र जमीन में चली गई थी वहाँ एक देतिकार विशाल कंटीला का पेड़ उगाया था आज वे उस कब्रिस्तान का रहसे बरकादार है और वो सौ साल पुरानी पिचाशनी फिर से आने के लिए उसी पेड़ की जड़ों में बैटकर तपस्या कर रही है